अगर फ्रेंड्स आप भी केमिकल की डाई लगा लगा के परेशान हैं तो आप अब नेचुरल तरीके से अपने बालों को ब्लैक कर सकते हैं, नेचुरल तरीके से अपने बालों में डाई कर सकते हैं, वो भी बिना किसी केमिकल की, क्योंकि केमिकल की हमारे बालों में बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। हमारी स्किन बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, सेंसिटिव होती है, बहुत ही नाजुक होती है, तो बहुत ज़्यादा नुकसान होता है केमिकल की डाई की। तो आप Permanently अपने घर में ही आप बहुत ही अच्छी डाई बना के और अपने बालों में नेचुरल डाई लगा सकते हैं, बच्चों को भी लगा सकते हैं, क्योंकि आजकल के बच्चों को भी उम्र से पहले ही वाइट बाल हो जाते हैं, पक जाते हैं, तो बहुत सारी समस्याएं आती हैं। और फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और प्लीज़ दोस्तों कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, और कमेंट्स करके बताएंगे तो हमें थोड़ा अच्छा लगेगा, हिम्मत भी मिलेगी और आपको अच्छी अच्छी वीडियो हम देते रहेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने लिया है चार चीज़ों का पाउडर, जो कि इसमें देख सकते हैं आपको दिख रहा ही होगा। और मैंने आंवला, नीम, सिकाकाई, रीठा, ये चार से पांच चीज़ें हैं इसके अंदर। ये नेचुरल तरीके से बनी हुई चीज़ें हैं और ये हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। हमारे बालों की, इससे बालों की ग्रोथ भी बहुत ज़्यादा स्पीड से होती है और साथ में हमारे बाल इस जो रीठा होता है ना, रीठा सिकाकाई, उससे हमारे बाल नेचुरल तरीके से ब्लैक हो जाते हैं। तो हमें बाहर की डाई करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है अगर आप ये चीज़ें यूज में लेंगे। आंवला, रीठा, सिकाकाई, ये तीनों चीज़ें इतनी ज़्यादा अच्छी होती हैं ना। नीम के पत्ते इसलिए काम में लिए जाते हैं ताकि जो भी हमारे सिर में खुजली होती है, इन्फेक्शन हो जाता है कई बार, तो वो उससे दूर हो जाता है। तो ये हमारी चीज़ें जो सिर में हम लगाएंगे डाई, तो इससे हमारी जो भी सिर की जो दिक्कत होती है ना वो ख़त्म हो जाती है, क्योंकि कई बार होता है कि हमारी कोई भी चीज़ सूट नहीं कर पाती है और स्किन में खुजली होना स्टार्ट हो जाती है। तो नीम के पत्तों से आपकी स्किन की खुजली भी दूर होगी, इन्फेक्शन भी दूर होगा और आपके बाल भी अच्छे रहेंगे इससे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने तवे पे इसको डाल दिया है और इसको इस तरीके से सेकना है। तो फ्रेंड्स अपने बालों में ये चीज़ ट्राई करेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। कभी आपको डाई की यूज़ नहीं करना, क्योंकि केमिकल की चीज़ों में बहुत ज़्यादा हमारी स्किन को नुकसान हो जाता है, नुकसान पहुंचाती है। क्योंकि अब तो अब की जो जनरेशन में है तो बाल बच्चों के भी पक जाते हैं, क्योंकि छोटे बच्चों के बाल पक रहे हैं तो बहुत ज़्यादा समस्याएं होते हो जाती है। बट आप छोटे बच्चों की तो डाई नहीं लगा सकते ना, तो इसलिए आप नेचुरल तरीके से इस तरीके से डाई लगाएंगे तो अन्य जो नेचुरल डाई है उससे आपके बच्चों की स्किन नहीं ख़राब होगी और हमेशा के लिए आपके बच्चों के बाल काले हो जाएंगे। और जो बालों की हमें बालों के लिए हमें प्रोटीन चाहिए वो भी मिलता रहेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका हल्का हल्का जो कलर है ब्लैक हो चुका है। मैंने गैस को बंद कर दिया है क्योंकि इसका पूरा प्रोटीन नहीं जलाना है हमें। यहाँ पे मैंने लिया है मेहंदी, जो हम हाथों पे बिल्कुल नेचुरल हरी मेहंदी होती है वो वाली ली है। तो मेहंदी आपको नेचुरल लेनी है, कोई कलरफुल नहीं लेनी है। जो कलर वाली भी आती हैं मेहंदियाँ तो वो नहीं लेनी है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हैं मैं इसको भी सेक लेती हूँ इस तरीके से। तो इसका भी कलर चेंज हो चुका है।
मजाक है ना।
तो रीठा आंवला सिकाकाई इसका तो आपको सभी को मालूम होगा कि आपके बालों के लिए कितना अच्छा होता है, बालों को ब्लैक करने के लिए, बालों को मजबूत करने के लिए। यहाँ पे मैंने पानी लिया है और बालों को ग्रोथ में लाने के लिए, क्योंकि इनसे बाल बहुत ज़्यादा स्पीड से लंबे भी होते हैं, ग्रोथ भी होती है बालों की और बाल स्ट्रॉन्ग मजबूत होते हैं हमारे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं दो से तीन चम्मच पानी की डाली हूँ इसके अंदर, थोड़ा सा और डालेंगे, बिल्कुल ब्लैक हो चुका है ये। तो फ्रेंड्स अच्छे थोड़ा सा हमें और पकाना है इसको और जो इसका पाउडर है उसको अच्छे से मिला लेते हैं इसके अंदर। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हैं मैंने अच्छे तरीके से इसको मिला लिया है, अच्छे से जो कलर बिल्कुल ब्लैक हो चुका है इसका, देख सकते हैं। तो थोड़ी देर के लिए और पकाना है हमें इसे। अब आप सोचिए इतनी ब्लैक हो चुका है और जब हम कलर लगाएंगे बालों में तो कितना अच्छा कलर आएगा। तो नेचुरल तरीके से आपके जो नेचुरल बाल होते हैं उस तरीके के बाल हो जाएंगे और आप केमिकल की डाई से भी बचे रहेंगे। और ये आपकी बालों में कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, कोई भी स्किन के स्किन को लेके कोई भी इससे साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा आपके बालों में। तो यहाँ पे मैंने खूब पका लिया है इसको। अब क्या करना है, गैस को बंद कर देते हैं थोड़ी देर के लिए, ताकि इसको ठंडा भी तो करना है हमें। और फ्रेंड्स मैं फिर से बोल रही हूँ कि आप कमेंट्स करके बताएंगे तो थोड़ा सा भी आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइए, उससे हमारे को बहुत ही हिम्मत भी मिलेगी। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा लिया है coffeepowder. इससे होता यह है कि जैसे ब्लैक भी रहेंगे, रेड भी हल्के हल्के रहेंगे, तो इससे कलरफुल बाल बन जाएंगे जो बहुत ही प्यारे लगते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कलर आपके सामने देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसको हम थोड़ा सा लगा के भी देखते हैं कि ये थोड़ा सा भी कलरफुल छोड़ता है कि नहीं छोड़ता है, इसका कलर डाई जैसा है कि नहीं है। तो यहाँ पे हाथ पे थोड़ा गर्म है पर लगा के देखती हूँ हाथों से। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, देखते हैं इसको कि थोड़ा सा एक कलर भी छोड़ता है, हाथ पे नहीं छोड़ता है, क्योंकि जो स्किन होती है उससे ज़्यादा बालों में कलर आता है फ्रेंड्स। स्किन में तो फिर भी इतना नहीं आ पाता है, बट बालों में जो ये रेमेडी है ना, ये जो डाई है ना, बालों में अच्छा कलर आएगी, बालों में और भी अच्छा कलर आएगा इससे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख लेते हैं, कलर तो बहुत ही अच्छा आया इसका। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कलर आया है फ्रेंड्स। आप इस तरीके से इसको लगाएंगे ना तो मैं क्या ही बताऊँ आपको, कभी बाहर से डाई नहीं करनी पड़ेगी। आप बच्चों से बूढ़ों तक ये डाई लगा सकते हैं, नेचुरल डाई, और कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा दोस्तों इससे। तो अपने जो बाहर की डाई से बचे भी रहेंगे आप, और अपने बाल हमेशा काले हो, काले ही दिखेंगे, अच्छे दिखेंगे, सुंदर दिखेंगे। तो थोड़े से पानी में इसको धो लेते हैं।
तो यहाँ पे देख सकते हैं धोने से भी नहीं जा रहा है इसका जो कलर है, क्योंकि मैंने 10 से 15 मिनट के लिए इसको रखा है, क्योंकि सूखने के बाद में इसका जो रिजल्ट है वो थोड़ा सामने आता है। और बाल, बालों पे लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आएगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ।